Hello my dear students, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. So students, आज के इस वीडियो में हम क्लास एट्थ के बच्चों के लिए उनका विज्ञान का जो क्वेश्चन पेपर है वो लेके आए हैं। सो, बच्चों, आपको पता होगा कि सारे बच्चों के अर्धवार्षिक जो परीक्षाएं हैं वो चल रही हैं, किसी किसी बच्चे का अभी शुरू नहीं हुआ है, होने वाला है। सो, ये जो क्लास एट्थ के बच्चे हैं हिंदी मीडियम की, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि हम 2024-25 का जो पेपर है, ठीक है, सैम्पल पेपर जो है उसको डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ आपको आंसर्स भी प्रोवाइड करेंगे। सो, वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि आप सारे क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं उनको अच्छे से लर्न कर सको। तो देखते हैं, सबसे पहले यहाँ पे आपको कुछ निर्देश दिया गया है। तो बच्चों देखो, जब भी आप अपना पेपर देते हो तो दिए गए निर्देश को बहुत ही ध्यान से पढ़ा करो, क्योंकि निर्देश अगर कोई बच्चा ढंग से नहीं पढ़ता तो वो कुछ ना कुछ पेपर में गड़बड़ करके आ जाता है। तो जो भी निर्देश दिए होते हैं सारे आपको एक बार ध्यान से पढ़ लेने होते हैं। तो क्या लिखा है, कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक खंड से दो प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है, प्रत्येक प्रश्न के अंक उसके सम्मुख दिए गए हैं। तो जो भी प्रश्न है उसके अंक भी उसके सामने दे रखा है और आपको दोनों खंडों में से कम से कम दो दो क्वेश्चंस करने हैं। ऐसा नहीं करना आपको कि एक ही खंड में से सारे क्वेश्चन कर दिए, ठीक है, दो दो क्वेश्चंस प्रत्येक खंड में से और एक क्वेश्चन किसी से भी कर दो, तो टोटल पाँच क्वेश्चंस हो जाएंगे। टू आवर्स का आपको टाइम दिया जाएगा और हंड्रेड मार्क्स का जो है वो आपका रहेगा पेपर। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। जो आपका पहला क्वेश्चन है उसमें क्या लिखा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर का सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका पर लिखिए, यानी कि सही विकल्प वाले क्वेश्चन है। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। भारत भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम जो है उसके जनक किसे कहा जाता है? तो बच्चों इसके अंदर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें से एक तो ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो आपको क्या लगता है कि इसका आंसर क्या होगा? भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम जो है उसके जनक हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई। आपको इसे याद कर लेना है, हो सकता है कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछा जाए। जल में ऑक्सीजन की संयोजकता क्या होती है? वन, टू, थ्री और फोर। जल के अंदर जो ऑक्सीजन है उसकी संयोजकता आपको बतानी है, इसका आंसर है दो। जल में ऑक्सीजन की संयोजकता होती है दो। पेचिस रोग होता है, जो पेचिस नाम की बीमारी है वो किस वजह से हो जाती है, कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीवी के द्वारा वो बीमारी होती है? तो बच्चों वो बीमारी होती है अमीबा के द्वारा। मादा जनांग, यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शंस में से जो मादा जननांग है उसके बारे में आपको टिक लगाना है, ठीक है, उसको टिक लगाना है जो भी इसमें से मादा का जनांग है। तो इसका आंसर क्या होगा, गर्भाशय।
हड्डियों, जोड़ों और मांसपेशियों की अक्षमता। कोई भी व्यक्ति जिसकी हड्डियां खराब हो गई, मांसपेशियां खराब हो गई, उसको उस उस डिजीज़ को, उस बीमारी को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं लोकोमीटर दिव्यांगता। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको वन से लेके फाइव तक सारे टिक द करेक्ट के आंसर्स लर्न हो गए होंगे। अब अगला क्वेश्चन जो है, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसमें हमसे क्या कहा है? सही कथन के आगे टिक और गलत के आगे क्रॉस का चिन्ह लगाना है। चलिए, तो पहला क्या है? रेयान प्राकृतिक रेशा है। क्या रेयान एक प्राकृतिक रेशा है बच्चों? आप बताओ। रेयान, जो रेयान है वो प्राकृतिक नहीं है, तो पहला गलत है। फिर दूसरा, संगमरमर क्या चूने पत्थर से बनता है? इसका उत्तर सही होगा। फ्लोएम, ठीक है, जो फ्लोएम है क्या वो जंतुओं में पाया जाता है? नहीं, फ्लोएम पाया जाता है पेड़ पौधों में। पहले ऋतुस्राव को रजोदर्शन कहते हैं, यस। साहिवाल क्या कोई गाय की नस्ल है? हाँ जी। तो ये सारे हमारे टिक द करेक्ट के आंसर्स थे। पहले का था रॉन्ग, दूसरे का राइट, तीसरा भी गलत है, चौथा और पांचवा दोनों सही हैं। ठीक है, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो वो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। अब चलते हैं अगले पे। अगला जो है उसमें आपको खाली स्थान भरने हैं। थ्री जी और फोर जी जो है वो किसके साधन है? सो स्टूडेंट्स, आपको पता होगा कि थ्री जी और फोर जी जो है वो आपके इंटरनेट के साधन होते हैं। किसके होते हैं? इंटरनेट के। ठीक है, मैं आपको यहाँ पे इंटरनेट की स्पेलिंग भी बता देती हूँ हिंदी में, इंटरनेट। उसके बाद दूसरा, प्रोटीन जो है, प्रोटीन की खोज किसने की थी? रॉडर्स जोहानस मुल्दर ने की थी। सूक्ष्म जीवी को देखने के लिए डैश की आवश्यकता होती है। तो बच्चों आपको पता होगा कि जो सूक्ष्म जीवी होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं, तो उन्हें देखने के लिए किस चीज़ की आवश्यकता पड़ती है? सो स्टूडेंट्स, उनको देखने के लिए हमें आवश्यकता पड़ती है माइक्रोस्कोप की। ठीक है, किसकी आवश्यकता पड़ती है? माइक्रोस्कोप की आवश्यकता पड़ती है। डिसलेक्सिया, डिसलेक्सिया कोई संक्रमित बीमारी नहीं है। संक्रमित बीमारी वो होती है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाए, लेकिन जो डिसलेक्सिया नाम की बीमारी है वह कोई संक्रमित बीमारी नहीं है। द्रव सभी दिशाओं में बराबर, द्रव सभी दिशाओं में बराबर दाब डालता है, दाब। ठीक है, अब यहाँ पे आपको छोटे छोटे क्वेश्चंस दिए गए हैं, जैसे कि जो पहला है उसमें आपसे पूछा है किन्हीं चार प्रकार के कांच का नाम लिखिए। सो स्टूडेंट्स, मैं आपको चार प्रकार के कांच का नाम बताती हूँ। जो आपका पहला है वो है क्रुक्च, ठीक है, क के नीचे रेफ की, री से ऋषि की मात्रा क्रुक्च, क्रुक्च कांच, दूसरा होता है आपका सोडा कांच, ठीक है। देन उसके बाद होगा आपका पायरेक्स कांच और जैना कांच। उसके बाद मुक्त अवस्था में, मुक्त अवस्था में पाए जाने वाले किन्हीं दो धातुओं के नाम लिखिए। कोई भी दो धातु आप बता सकते हैं जो मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं, सोना, चांदी, प्लेटिनम। कोशिका के किस भाग में कोशिकांग पाए जाते हैं? कोशिकांग पाए जाते हैं कोशिका द्रव्य में। परिवार कल्याण कार्यक्रम के अंतर्गत संचालित योजनाओं के नाम लिखिए। आपको पता होगा कि परिवार कल्याण कार्यक्रम जो है वो क्यों चलाए जाते हैं। तो बच्चों, जो परिवार कल्याण कार्यक्रम है वो इसलिए चलाए जाते हैं कि हमारे जो देश की जनसंख्या है उसको नियंत्रित किया जा सके। सो इसमें चलाए जाने वाले दो कार्यक्रम, एक है प्रेरणा रणनीति। प्रेरणा रणनीति में क्या है कि जो लड़कियां हैं उनकी शादी की उम्र को बढ़ा दिया गया है, और दूसरा है परिवार नियोजन, जिसके अंदर जो भी महिलाएं और पुरुष होते हैं उनकी नसबंदी की जाती है ताकि वो आगे और ज़्यादा बच्चे पैदा ना कर सकें, ठीक है, और जो हमारी जनसंख्या है उसको थोड़ा सा रोक उस पर लगाई जा सके। दूरदर्शी किसे कहते हैं? दूरदर्शी आपको पता होगा, उसको इंग्लिश में कहते हैं टेलीस्कोप। जो दूरदर्शी है वह एक प्रकार का प्रकाशीय तंत्र है जिससे हमें दूर की जो वस्तुएं हैं वो बड़े आकार की दिखने लगती हैं। अब जो अगला क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा इजी है, जिसके अंदर आपको केवल मिलान करना है। तो बच्चों, जो हमारा पहला है वो है डिबलर। जो डिबलर है वह क्या है? डिबलर है बुआई की विधि। देन साइलो. साइलो क्या है? साइलो एक तरह की भंडारण की विधि होती है। उसके बाद मेहसाना। मेहसाना एक भैंस की नस्ल है। हा, white leghorn. White leghorn क्या है? एक मुर्गे की नस्ल है। और शार्क आपको पता होगा एक मछली होती है। तो ये सारी की सारी हमारी मैचिंग भी डन हो गई है। सो, अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन किए, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट करके पूछेंगे और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। क्यों? क्योंकि अगर आपको अपने सारे के सारे क्वेश्चन पेपर्स को विद आंसर्स देखना है तो वो हमारे चैनल पे अवेलेबल है। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सो, अभी तक हमने खंड आ को डिस्कस कर लिया है, अब हम डिस्कस करेंगे खंड खा को। खंड खा के अंदर जो आपका पहला प्रश्न है उसमें आपसे पूछा है धातु के संक्षारण की रोकथाम के लिए अपनाई जाने वाली विभिन्न विधियों का वर्णन आपको करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, 20 मार्क्स का क्वेश्चन है, थोड़ा सा लॉन्ग रहेगा, वो इस वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं था, तो आप इसके आंसर्स गूगल से भी देख सकते हैं। निम्नलिखित में से किन्हीं दो के आपको अंतर स्पष्ट करने हैं। मानव नेत्र और फोटोग्राफिक कैमरा, बहुत ही आसान है, इसके बीच में अंतर आप बहुत आसानी से लिख सकते हैं।
उसके बाद डिसलेक्सिया और डिस्ग्राफिया में अंतर, लैंगिक तथा अलैंगिक प्रजनन में अंतर, पादप तथा जंतु कोशिका में अंतर। ठीक है, ये वाला आसान है, ये आपने क्लास में भी स्कूल में पढ़ा होगा, पादप तथा जंतु कोशिका में क्या अंतर होता है। देन क्वेश्चन नंबर एट में आपको सूक्ष्म जीव जो होते हैं उनके आर्थिक महत्व को बताना है। ठीक है, आपको पता होगा कि जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखो जैसे दही है, दही के अंदर भी एक बैक्टीरिया होता है, वो भी एक तरह का सूक्ष्म जीव है जिसको कहते हैं लैक्टोबैसिलस, तो वो भी तो हमारी हेल्प कर रहा है। तो और दूसरी चीज़, जो भी हम कूड़ा कचरा फेंक रहे हैं वो कहीं ना कहीं जो सूक्ष्म जीवी हैं उसको उसको डिग्रेड कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, उसको मिट्टी में मिला देते हैं। अगर सूक्ष्म जीव नहीं होंगे तो कैसे लाइफ चलेगी। देन इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में जो भी गुण होते हैं उनकी आपको तुलना करनी है। और जो आपका दसवां क्वेश्चन है, जल पंप की कार्य विधि का सचित्र आपको वर्णन करना है। सो, इस तरह से हमने सारे के सारे क्वेश्चंस को देख लिया। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो कमेंट करके पूछें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी हिंदी का पेपर, इंग्लिश का पेपर भी चैनल पे अवेलेबल है, वहाँ से जाके आप वो भी देख सकते हैं। अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, जिसके अंदर हम इसी तरह से किसी और क्वेश्चन पेपर के आंसर्स को डिस्कस करेंगे।